जिला रेड क्रॉस सोसाइटी द्वारा उपायुक्त कार्यालय के बचत भवन में आज विश्व रेड क्रॉस दिवस समारोह का आयोजन उपायुक्त व अध्यक्ष red cross society Hamirpur Hemraj Bairwa की अध्यक्षता में किया गया। इस अवसर पर उपायुक्त ने कहा कि आज की युवा पीढ़ी नशे की ओर अग्रसर हो रही है। अगर इसे रोकने के प्रभावी कदम नहीं उठाए तो आने वाले समय में इसके गंभीर परिणाम सामने आएँगे। इसीलिए हम सभी को एकजुट होकर नशे की रोकथाम के लिए आगे आना होगा। उन्होंने बताया कि स्कूल परिसर से 100 मीटर की दूरी तक तंबाकू अथवा किसी भी प्रकार का नशीला पदार्थ बेचने पर प्रतिबंध लगाया गया है, परंतु कुछ दुकानदार चोरी छिपे अपनी दुकानों में नशे का सामान बेच रहे हैं। ऐसे दुकानदारों पर हमें नजर रखनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हमें ऐसा माहौल युवा पीढ़ी को उपलब्ध करवाना चाहिए जिससे उन्हें नशे के सेवन से बचाया जा सके। इसके लिए युवा सेवाएं व खेल विभाग को भी आगे आना चाहिए और युवाओं के लिए खेल प्रतियोगिताएं करवानी चाहिए। उन्होंने कहा कि प्रशिक्षण संस्थानों में विद्यार्थियों को नशे के दुष्प्रभावों के प्रति जागरूक करने की आवश्यकता है। इस अवसर पर उपायुक्त ने नशा मुक्त हिमाचल विषय पर हमीरपुर के विभिन्न शिक्षण संस्थानों के विद्यार्थियों के साथ संवाद भी किया। समारोह में हमीरपुर के विभिन्न स्कूलों के विद्यार्थियों ने नशा मुक्त हिमाचल विषय पर अपने विचार भी साझा किए। समारोह में अतिरिक्त उपायुक्त व उपाध्यक्ष red cross society Hamirpur Jitendra Sanstra ने भी नशा मुक्त हिमाचल विषय पर अपने विचार रखे। इस अवसर पर मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर आर के सोनी, परियोजना अधिकारी जिला ग्रामीण विकास अभिकरण राजकुमार, जिला कल्याण अधिकारी राकेश पुरी, सीडीपीओ बलबीर बिरला, विभिन्न स्कूलों के शिक्षक तथा विद्यार्थी, स्वैच्छिक संस्था के लोगों के अतिरिक्त अन्य गणमान्य व्यक्ति भी उपस्थित थे। इससे पहले उपायुक्त हेमराज बैरवा ने उपायुक्त कार्यालय परिसर से स्कूली बच्चों की जागरूकता रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। यह जागरूकता रैली गांधी चौक, मुख्य बाजार और टाउन हॉल से वापस उपायुक्त कार्यालय परिसर में संपन्न हुई।